वर्ष विज्ञान के सभी विद्यार्थियों का उनकी रसायन विज्ञान की कार्बनिक रसायन की कक्षा में स्वागत है। आज हम पिछले टर्म पे हमने ग्लूकोज की खुली संरचना के बारे में अध्ययन किया था और हमने देखा था कि ग्लूकोज की खुली संरचना C H O, C H O H, C H O H, C H O H, C H O H और सी एच टू ओ एच होता है। यानी चार C H O H group, एक सिरे पर सी एच ओ ग्रुप और दूसरे सिरे पर C H two O H समूह होते हैं और इस तरह से इनकी खुली संरचना प्राप्त होती है। अब हम बात करते हैं कि फेनिल हाइड्राजीन के साथ ग्लूकोज की क्रिया किस प्रकार से होती है। फेनिल हाइड्राजीन के साथ ग्लूकोज की क्रिया करवाए जाने पर फेनिल हाइड्राजीन के तीन अणुओं के साथ अभिक्रिया करके नारंगी रंग का क्रिस्टलीय ठोस ग्लूकोसाजोन बनाता है। फ्रक्टोज भी इसी प्रकार का ओसाजोन का फॉर्मेशन करता है। तीनों अणुओं के तीन अणुओं के साथ इसकी अभिक्रिया होने पर फेनिल हाइड्राजीन का पहला मोल अभिक्रिया करता है और एल्डिहाइड समूह के एल्डिहाइड समूह के ऑक्सीजन के साथ एडिशन रिएक्शन करता है। दूसरे मोल के साथ अभिक्रिया होने पर अमोनिया का एक अणु इसके अंदर से निकल जाता है और फिर तीसरा समूह, तीसरा अणु, तीसरा मोल फिनाइल हाइड्राजीन का सेकंड नंबर के कार्बन एटम के ऊपर इसका जुड़ जाता है और इस तरह से ओसाजोन का फॉर्मेशन होता है। ओसाजोन एक सिक्स मेंबर कीलेट संरचना का निर्माण कर लेता है और ये सिक्स मेंबर कीलेट संरचना स्क्रीन पर दिखाए अनुसार आपको दिखाई देती है, जिसके अंदर की N H C six H five N double bond C H single bond R C H और ये N C six H five. तो एक आ, कार्बन के नाइट्रोजन के साथ दूसरे कार्बन के उपस्थित कार्बन पर उपस्थित नाइट्रोजन से जुड़े हुए हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है। तो इस तरह से एक सिक्स मेंबर्ड कीलेशन और रिंग बन जाती है और यहाँ पर बनने वाले हाइड्रोजन बॉन्ड और कीलेशन हो जाने के कारण से ये संरचना स्थायी हो जाती है और आगे इसकी अभिक्रिया संभव नहीं होती है और आगे वाला जो ग्रुप है वो आगे ऑक्सीडाइज नहीं होता। तो इस तरह से एक केवल तीन मोल फिनाइल हाइड्राजीन की अभिक्रिया होती है और ओसाजोन का निर्माण होता है। अब हम बात करते हैं परायोडिक अम्ल के साथ अभिक्रिया से। ग्लूकोज की परायोडिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाए जाने पर ग्लूकोज का क्लीव हो जाता है, ग्लूकोज का जो संरचना है वो टूट जाती है। पाँच मोल हाइड्रोआयोडिक एसिड के ग्लूकोज की संरचना के साथ अभिक्रिया करते हैं और ऑक्सीडेशन होकर के पाँच अणु फॉर्मिक अम्ल और एक अणु फॉर्मेल्डिहाइड का प्राप्त होता है। अर्थात एच I के साथ अभिक्रिया करवाए जाने पर जो ग्लूकोज है वो टूट जाता है और इसकी हर एक जो बॉन्ड टूटा लगा हुआ है वो टूट जाता है और जो C H O H group है वो H C O O H group में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से हाइड्रोआयोडिक अम्ल के ग्लूकोज के साथ अभिक्रिया करवाए जाने पर पाँच अणु काम में आते हैं और ये आपस में जुड़कर टूट करके फॉर्मिक अम्ल, पाँच अणु पाँच मॉलिक्यूल फॉर्मिक अम्ल के और फॉर्मेल्डिहाइड के एक अणु का निर्माण करते हैं। मेनली जो भी ऑक्सीडेशन होता है एच आई ओ फोर में वो क्लीवेज के साथ होता है। यदि ग्लाइक हम ग्लाइकोलिक अल्कोहल की बात करते हैं या C H two O H single bond C H two O H की बात करेंगे तो ये एच आई ओ फोर के एच आई ओ फोर के साथ जब ऑक्सीडाइज होगा तो दो मोल फॉर्मेल्डिहाइड के बनाता है। इसी तरह से ग्लाइकोलिक एल्डिहाइड यदि ऑक्सीडाइज होता है तो एक अणु फॉर्मिक एसिड और एक अणु फॉर्मेल्डिहाइड का बनाता है। तो इस तरह से ही जब ग्लूकोज ऑक्सीडाइज हो रहा है तो इससे हमें पता चलता है कि जो सी एच टू ओ एच समूह है वो एच सी एच ओ में कन्वर्ट होता है और फॉर्मेल्डिहाइड में कन्वर्ट होता है और बचे हुए जितने भी प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप हैं वो सब फॉर्मिक एसिड के उसमें ऑक्सीडाइज होते हैं। तो इस तरह से पाँच अणु फॉर्मिक एसिड और एक अणु फॉर्मेल्डिहाइड बनना भी इस बात की पुष्टि करता है कि इस पर छः कार्बन जो हैं वो सीधी श्रृंखला में उपस्थित हैं और इसमें उपस्थित ग्लूकोज के अणु में एक एल्डिहाइडिक समूह, चार सेकेंडरी अल्कोहलिक समूह और एक प्राइमरी अल्कोहलिक समूह की पुष्टि होती है। तो इस तरह से हमें ये पता चल जाता है। दूसरी और महत्वपूर्ण अभिक्रिया है इसकी ग्लूकोज की। अगली महत्वपूर्ण अभिक्रिया है सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ अभिक्रिया। ग्लूकोज और एवं फ्रक्टोज पर सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया के द्वारा लिव्योलिक एसिड बनता है। ये लिव्योलिक एसिड अम्ल की क्रिया के द्वारा बनता है और ये फाइव हाइड्रोक्सी मैथिल फर्फ्यूरिल भी बना सकता है। यानी जब ग्लूकोज की एच सी एल के साथ अभिक्रिया होती है तो तीन मोल जल के निकल जाते हैं और तीन मोल जल के निकलने के पश्चात फाइव हाइड्रोक्सी मिथाइल फर्फ्यूरल का निर्माण होता है। तो इस तरह से इससे फाइव हाइड्रोक्सी मेथाइल फर्फ्यूरिल या लिब्यूलिक एसिड बनता है। इसके बाद लेते हैं हम मिथाइलेशन या मैथिलकरण। मैथिल अल्कोहल के से शुष्क एच सी एल की उपस्थिति में मोनोसेकेराइड की क्रिया से ईथर, जिसे हम ग्लूकोसाइड या फ्रक्टोसाइड कहते हैं, बन जाता है। तो जो ग्लूकोज है उसके ग्लूकोज के एक अल्कोहलिक ग्रुप पर C H three O H methyl alcohol अभिक्रिया करेगा एच सी एल की उपस्थिति में और मिथाइल ग्लूकोसाइड का निर्माण होता है। इसे हम मिथाइलेशन या मैथिलीकरण की क्रिया करते हैं। इसमें प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप या C H two O H group के ओ एच की इससे क्रिया होती है का, मिथाइल अल्कोहल के मॉलिक्यूल से, और एक तरह से एस्टर का निर्माण हो रहा है जिसे हम ग्लूकोसाइड या मिथाइल ग्लूकोसाइड कहते हैं। अब हम बात करते हैं फर्मेंटेशन की या किण्वन की प्रक्रिया की। इसके अंदर सेलुलोज एवं पेंटोज के अतिरिक्त सभी सैकेराइड यीस्ट के द्वारा फर्मेंटेड होकर के अल्कोहल बनाते हैं। तो glucose C six H twelve glucose yeast के साथ फर्मेंटेड होकर के दो इथाइल अल्कोहल के मॉलिक्यूल और कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स का निर्माण कर देता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करवाए जाने पर ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों ब्राउन कलर के हो जाते हैं और रेजिन बन, रेजिन की तरह से बन जाता है, जबकि सुक्रोज और दूसरे पॉलीसेकेराइड की सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कोई भी क्रिया नहीं होती है। तो यदि हम डी ग्लूकोज को देखते हैं तो डी ग्लूकोज सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में इसमें कार्बन नंबर वन पर ये सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है। जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है वो सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है। फिर और आगे हम देखते हैं तो ये C H two O H में कन्वर्ट हो जाता है और ये इस तरह से C H two O H में कन्वर्ट हो जाता है और पहले कार्बन पर C H two O H आ जाता है और दूसरे कार्बन पर सी डबल बॉन्ड ओ आ जाता है। यानी एन ए ओ एच की उपस्थिति में जो ग्लूकोज है वो ट्रांस इन डायोल बनाता है और ये ट्रांस इन डायोल जो है फ्रक्टोज में परिवर्तित हो जाता है। फ्रक्टोज वापस सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में ही C H O H group वापस ये सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है और जो एक हाइड्रोजन है वो वापस सेकंड कार्बन पर आ जाता है। सेकंड कार्बन पर C H O H group में कन्वर्ट हो जाता है, पर इस केस में ओ एच ग्रुप की पोजीशन चेंज हो जाती है। यानी ग्लूकोज में ओ एच ग्रुप की पोजीशन किधर थी? राइट हैंड साइड में, परंतु जब बनता आइसोमर है लास्ट में उसमें ओ एच ग्रुप की पोजीशन सेकंड कार्बन पर लेफ्ट हैंड साइड में आ जाती है, जैसा कि आपको संरचना में दिखाई दे रहा है। और इस तरह से ग्लूकोज के एक आइसोमर मैनोज का निर्माण होता है। तो तनु एन ए ओ एच के साथ रिवर्सिबल और आइसोमराइजेशन की प्रक्रिया होती है, अर्थात वन टू इनोलीकरण के द्वारा ग्लूकोज से डी ग्लूकोज, डी मैनोज और डी फ्रक्टोज प्राप्त होते हैं। मैनोज एवं ग्लूकोज भी इसी तरह से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं।
अब हम लेते हैं इसकी मॉलिश, इसका जो कार्बोहाइड्रेट का जो महत्वपूर्ण टेस्ट है वो है मॉलिश अभिकर्मक टेस्ट। कार्बोहाइड्रेट को फिनोलिक पदार्थ के साथ घोल करके परखनली के दीवार के सहारे सहारे उसमें कंसंट्रेटेड H2SO4 डालने पर जहाँ पर दोनों सतह मिलती हैं वहाँ पर लाल या बैंगनी रंग आता है, रिंग बनती है, लाल या बैंगनी रिंग। उसको हम आ, उस लाल बैंगनी रिंग के बनने से हमें ये पता चलता है कि इस पदार्थ के अंदर कार्बोहाइड्रेट उपस्थित है। तो कार्बोहाइड्रेट का मॉलिश अभिकर्मक वाला जो टेस्ट है वो एक कंफर्मेटिव टेस्ट है। अभी इससे पहले हमने जो संरचना देखी थी वो ग्लूकोज की कौन सी संरचना थी? खुली संरचना। परंतु ग्लूकोज की खुली संरचना से ग्लूकोज की बहुत सारी जो स्पष्टीकरण हैं वो नहीं हो पाते हैं। जैसे कि ग्लूकोज की खुली संरचना से ग्लूकोज शिफ अभिकर्मक के साथ गुलाबी रंग नहीं देता है, इसके बारे में कोई स्पष्टीकरण नहीं मिलता। खुली संरचना सोडियम बाइसल्फाइट व अमोनिया के साथ क्रिया से एडक्ट क्यों नहीं बनता, इसके बारे में कुछ नहीं बताती है। अल्ट्रावायलेट में CHO का स्पेक्ट्रा नहीं आता है, इस बारे में खुली संरचना कुछ भी नहीं बताती है। तो अब हम बात करते हैं किसकी, ग्लूकोज के अणु के विन्यास की। सबसे पहले अब हम ग्लूकोज के अणु के विन्यास की बात करते हैं। ग्लूकोज के अणु का विन्यास बेयर की व्यक्त संरचना के अनुसार ग्लूकोज में चार एसिमेट्रिक कार्बन है, यानी two to the power four is equal to प्रकाशिक समावयवी इनके सिक्सटीन या सोलह होने चाहिए। इन समावयवों में से एक ग्लूकोज का विन्यास होगा, जिसे ज्ञात करने के लिए किलिनी सिंथेसिस की विधि काम में लेते हैं। इसे ज्ञात करने के लिए निम्न श्रेणी के एल्डोज से अधिक असममित कार्बन युक्त उच्च हायर जो है वो सब्स्टिट्यूट प्राप्त किया जाता है, यानी दो संभावित ऑप्टिकल आइसोमरिज्म का मिक्सचर बनता है इसमें। जैसे एल्डोपेंटोज से इस विधि के द्वारा या किलिनी सिंथेसिस के द्वारा एल्डोपेंटोज से ग्लूकोज और मैनोज बनते हैं। तो ग्लूकोज और मैनोज यदि हम किलिनी सिंथेसिस से यदि हम अध्ययन करते हैं तो यहाँ पर हमें जो प्राप्त होता है वो ग्लूकोज और मैनोज का मिक्सचर प्राप्त होता है, और ये ग्लूकोज और मैनोज का mixture one higher carbon atom mixture प्राप्त होता है। तो इस अभिक्रिया में ग्लूकोज डी ग्लिसरल्डिहाइड से प्राप्त होता है, अतः इसे डी प्लस ग्लूकोज कहते हैं। तो डी प्लस ग्लूकोज की संरचना यदि हम देखते हैं तो इसके अंदर C H O, C H O H, C H O H, C H O H, C H O H और C H two O H D plus glucose की उपस्थिति में हो जाता है। यदि एल माइनस ग्लूकोज होता है तो उसमें O H group second carbon पर यदि हम खुली संरचना में लिखते हैं तो राइट साइड की बजाय लेफ्ट साइड में लिखते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो एल डी प्लस की संरचना भी आपको दिखाई दे रही है और एल माइनस ग्लूकोज की संरचना भी दिखाई दे रही है। तो इस तरह से बेयर के द्वारा दी गई ग्लूकोज की खुली संरचना काफ़ी महत्वपूर्ण है, परंतु फिर भी कुछ कारणों को बताने में ये समर्थ नहीं है। जैसे शिव अभिकर्मक के साथ गुलाबी रंग नहीं मिलता है, ग्लूकोज सोडियम बाइसल्फाइट और अमोनिया के साथ कोई एडिक्ट प्रोडक्ट नहीं बनाता है, जलीय विलयन में पराबैंगनी स्पेक्ट्रम में सी एच ओ समूह नहीं आता है, जबकि ग्लूकोज वास्तविक एल्डिहाइड नहीं है और ये एल्डिहाइडिक ग्रुप से मुक्त है, इसका कारण पता नहीं चलता। C H three O H और शुष्क एच सी एल से क्रिया करने पर ग्लूकोसाइड प्राप्त होते हैं, दो समावयवी क्यों मिलते हैं इसके बारे में कुछ नहीं बताता। और ग्लूकोज दो प्रकार की त्रिविमीय समावयवताओं में रहता है। यदि ग्लूकोज का जल व अल्कोहल के मिश्रण के साथ क्रिस्टलीकरण करवाया जाए तो अल्फा समावयवी गलनांक 146 डिग्री प्राप्त हो जाता है, जबकि पिरिडीन के क्रिस्टलीकरण पर beta glucose melting point 148 to 150 degree centigrade प्राप्त होता है। इन दोनों के ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ और ध्रुवण घूर्णन के मान अलग-अलग होते हैं। ग्लूकोज का विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन अल्फा ग्लूकोज का प्लस वन वन टू डिग्री होता है और बीटा ग्लूकोज का ध्रुवण घूर्णन जो है प्लस नाइनटीन डिग्री होता है। इसको हाँ, इस तरह का गुण जिन पदार्थों के अंदर पाया जाता है उसे हम परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन कहते हैं, या इसे हम क्या कहते हैं, म्यूटा रोटेशन कहते हैं। तो परिवर्तित ध्रुवी ध्रुवण घूर्णन क्या है, ग्लूकोज का जलीय विलयन परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन की गुण को बताता है। जब किसी पदार्थ के ध्रुवण घूर्णन का मान समय के साथ कम या ज़्यादा होता है तो पदार्थ का ये गुण परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन कहलाता है। जैसे अल्फा ग्लूकोज का ताज़ा विलयन 112 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और धीरे धीरे ये कम होता हुआ 52 डिग्री पर पहुंच जाता है। और इसी तरह से यदि बीटा ग्लूकोज है उसका ऑप्टिकल रोटेशन का मान प्लस 19 डिग्री है, पर वो भी धीरे धीरे बढ़ता हुआ प्लस 52 डिग्री पर पहुंच जाता है। तो इस तरह से इस प्रक्रिया को, इस गुण को क्या कहते हैं, परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन की घटना कहते हैं। अर्थात अल्फा ग्लूकोज को लिया तो भी वो थोड़े समय धीरे धीरे कम होता हुआ उसका घूर्णन 52 पे पहुंच जाएगा, और आपने बीटा ग्लूकोज ले लिया तो वो बढ़ते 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 52 डिग्री पर पहुंच जाता है।
तो उपरोक्त तथ्यों की व्याख्या करने के लिए टॉलन नामक वैज्ञानिक ने इसे ऑक्साइड संरचना या ऑक्साइड वलय के द्वारा इसको पूरी तरह से समझाया। इनको ग्लूकोज में एक एल्डिहाइड और पांच OH समूह रहते हैं। ये C H O, C four और सी फाइव के ओ एच मूलक के साथ हेमी अंतर अणु को क्रिया करके या इंटरमोलिकुलर रिएक्शन से हेमी एसिटल और हेमी कीटल संरचना का निर्माण करते हैं। इसके बारे में डिटेल में हम अगली क्लास में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।